हालो वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग दोस्तों मैं अभी घर से निकल गया हूँ खुबह के बता देता हूँ आपको कितने बज रहे हैं सुबह के बज रहे हैं 541 अभी मैं निकल दिया हूँ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे सबसे पहले जाके सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि ऐसे ही ब्लॉग वीडियो जाते रहेंगे मेरे चैनल पर और आपको दि यह सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ मैं यहां पहुंच गया उठाने के पास यह है अपना सिंग्रा मो का थाना अब दोस्तों जो आप पीछे यह देख रहे हैं मंदिर यह संकर भगवान का मंदिर है इसका नाम जो भी नहीं जानते हैं उनको बता दूं कि यह गुजरना धाम है यहां पर बहुत दूर दूर से सब लोग आते हैं दर्सन करने यहां पर भीड लगती है भी तो सावन का मह जो जो अब जो जो आप अब जो आइसे जितने भी यह वीडियो देख रहे हैं मैं उनको बता दूंक मैंने भी यह मेरा चौथा ही व्लाग है और मैं भी कोई बहुत ही फेमर्स व्लागर नहीं हूँ अभी मैं इतना स्टोरी टेलर ही नहीं हो कि मैं स्टोरी कुछ न कुछ बताने लगूं बैस ऐसे ही ब्लागिंग शुरू कर देता हूं कहीं भी जैसे जाता हूं दिखा देता हूं आप लोगों को क्या क्या यहां पर है तो सपोर्ट कीजिएगा कुछ दिनों बाद और बहुत कुछ आएग बैसे मेरे पीछै आप देख सकते हैं ये दैयन अंट सर का स्कूल है यहां पे एक स्कूल चलता अब यह आठ आठमी तक चलता है पूरे आपको यह दिखा देता हूँ यह अंदर का व्यू जैन अंसर का स्कूल है यह बहुत दूरी पर मलत थोड़ा बाहर आउटर में खोले हुए लेकिन चलता पड़िया है फैसे बता दो कि धान की खेती चल रही है लेकिन यहां पर कुछी लोगोंने धान की रोपाई की है आप यहां पर दिखाई देगा है अब ही यहां पर और थारे है पूरे यहां पर थाली पड़े हुए है पूरव खेत अभी खाली पड़े हुए इससाइड और इससाइड को लिघान की रुपाए की है चाइड अब बरसात का इंतरा कर दार करें और यह वह तो कुछ ना कुछ लोग और धान की रुपाई करेंगे बास अभी और आगे विगव आपको दिखाता हूं ले रही वैसे आपको बता दूँ कि फाइनली मैं रेल पट्री के पास पहुंच गया हूँ यह है वराणसी टू लखनवु वाया सुल्तानपूर लाइन जो कि यहां से आपको अगर सुल्तानपू जानों यहां पे पीछे एक किलोमीटर पीछे हरपाल गंज स्केशन है भी उसका ब्ल जी लाइक, ठैंक्स मिलते हैं किशे इनद रहे हैं